हे दोस्तों, तो कैसे आप सब? आप सबका स्वागत है At Mix में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक पॉपुलर dog breed Beagle के बारे में। यानी आज इस वीडियो में हम जानेंगे ten reasons to get a beagle. तो अगर आपको डॉग्स पसंद है, लेने वाले हो या आपके पास Beagle है तो ये वीडियो ज़रूर से देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी और अच्छी लगेगी। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब अभी कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन नहीं किया तो ज़रूर से ऑन कीजिएगा। Number one, a family dog. Beagle one of the best family dog breed में से एक dog breed है। ये dog breed काफ़ी ज़्यादा चेयरफुल एटीट्यूड के साथ रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा लॉयल रहते हैं अपने ओनर के लिए। ये dog breed को घर में खेलना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। ये काफ़ी ज़्यादा प्लेफुल और लविंग होते हैं और इन्हीं सारे टेम्परामेंट्स के चलते ये dog breed एक परफेक्ट चॉइस बन जाती है फैमिली dog breed के लिए। एक और प्लस पॉइंट आता है कि ये अगर कोई स्मॉल बेबीज़ हो आपके घर में, साथ साथ कोई अदर पेट्स हो, तो ये उनके साथ भी काफ़ी अच्छे से रह लेते हैं। Number two, beagle are best watch dogs and guard dogs. Beagle भले ही स्मॉल साइज़ की dog breed हो, लेकिन ये काफ़ी अच्छे वॉच डॉग होते हैं, साथ साथ काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव होते हैं। क्योंकि इनकी स्निफिंग क्वालिटीज़ के लिए ये dog breed जाने जाते हैं, तो ये इनके पास एक पोटेंशियल है कि ये डिटेक्ट कर सकते हैं थ्रेड अगर उनके आसपास हो तो। और काफ़ी सारे Beagle देखे गए हैं कि कोई भी स्ट्रेंज बिहेवियर उनको दिख रहा है, अगर वो सेंस कर लेते हैं पहले कि कोई स्ट्रेंजर आ रहा है उनके ओनर के तरफ, तो वो तुरंत बार्किंग करना स्टार्ट कर जाते हैं। और साथ साथ कई बीगल्स ऐसा देखे गए कि जो विंडो होती है उसके आउटसाइड देख के बार्क करते रहते हैं, कोई भी उसकी तरफ देखता है या फिर कोई भी स्ट्रेंजर दिखता है। और इसी तरह से काफ़ी अच्छे वॉच डॉग होते हैं स्निफिंग क्वालिटीज़ की वजह से, साथ साथ काफ़ी अच्छे गार्ड डॉग भी होते हैं, अपने ओनर की प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। Number three, compact size. Beagle का वेट अराउंड हो जाता है टेन से इलेवन के जी तक और हाइट हो जाती है थर्टी सिक्स से फोर्टी वन सेंटीमीटर तक। और इसी के चलते इन dog breed को ऐड किया जाता है स्मॉल टू मीडियम साइज़ के डॉग की कैटेगरी में। इनकी जो मेजरमेंट्स है उनको परफेक्ट बनाती है अपार्टमेंट डॉग्स स्पेशली, साथ साथ फर्स्ट टाइम ओनर्स के लिए भी बेस्ट चॉइस बना देता है ये dog breed. आप अगर अपार्टमेंट्स में रहते हो तो इनकी स्मॉल साइज़ के यानी मीडियम साइज़ या स्मॉल साइज़ के होते हैं, इसी के चलते ये काफ़ी आसानी से उसके अंदर रह सकते हैं, घूम सकते हैं, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ साथ फर्स्ट टाइम ओनर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे dog breed होते हैं, लॉयल रहते हैं, ज़्यादा एग्रेसिव बिहेवियर इनमें देखा नहीं जाता। लेकिन अगर साइज़ से कंपेयर करें तो भी इनकी dog breed में जो एनर्जी लेवल होता है इनका काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए ये घर में यहाँ वहाँ घूमेंगे, खेलेंगे, काफ़ी ज़्यादा प्लेफुल नेचर होता है इनका। साथ साथ इनकी स्मॉल साइज़ का एडवांटेजेस भी होते हैं आपको, जैसे कि मैं एक बता दूं आपको, अगर आपको ट्रैवल के लिए ले जाना है इनको तो वो भी आपको आसानी से इन dog breed को कैरी कर सकते हो आप अपने साथ में। Number four, easy to groom. Beagle के पास एक शॉर्ट कोट होता है और उनके हेयर्स ईजी टू वॉश होते हैं और इसीलिए ये कंसिडर किए जाते हैं लो मेंटेनेंस पेट्स में।
Beagle के पास स्मूथ शॉर्ट कोट होता है और इसी के चलते ये थोड़ा डेंस हो सकता है विंटर में। लेकिन जो शेडिंग आपको देखने को मिलेगी पूरे साल में वो काफ़ी ज़्यादा कम होगी, यानी लो होगी। लेकिन अगर आप इनकी ग्रूमिंग करते हो दो तीन दिन में एक बार तो इससे जो हेयर ग्रोथ होगी वो प्रमोट होगी। साथ साथ जो लॉस हुए हुए कुछ हेयर्स होते हैं वो उधर ही रह जाते हैं तो वो भी रिमूव हो जाएंगे। इसके चलते काफ़ी जो स्किन होती है डॉग की अच्छी रहेगी, उसके हेयर्स न्यू अच्छे से आएंगे। और Beagle भी काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करता है ब्रश्ड होना। जैसे मैंने बताया कि Beagle शेड लो करते हैं और उनका लो मेंटेनेंस होता है, लेकिन उनको रेगुलर ग्रूमिंग या फिर आप अगर उनको रेगुलर बाथ करते हो तो उसके चलते उनकी स्किन रफ एंड ड्राई हो सकती है। इसलिए याद रहे कि आप रेगुलरली उनकी ब्रशिंग या फिर शैम्पू कर रहे हो, बाथ कर रहे हो तो ये अच्छा नहीं होगा उनके लिए। साथ साथ एक चीज़ का ध्यान रहे, ह्यूमंस के शैम्पूज़ आपको यूज़ नहीं करनी है, जो डॉक्टर ने बताई गई है डॉग के लिए आती है वही यूज़ कीजिए। Number five, easy to train. जब ट्रेनिंग की बात आती है तो काफ़ी सारे डॉग ओनर्स को कंफ्यूज हो जाते हैं कि उनका ट्रेन हो नहीं हो रहा, डॉग ब्रीड बात नहीं मान रहा, तो ये सब प्रॉब्लम ज़रूर देखने को मिलती है। लेकिन बीगल्स के मामले में ये काफ़ी ईजी टू ट्रेन होते हैं। लेकिन आपको ये चीज़ ज़रूर याद रखनी है कि जितना आप उनको बताओगे कि आप पैक लीडर हो, यानी एक बार अगर आपका डॉग ब्रीड आपको अल्फ़ा डॉग समझ ले तो वो काफ़ी ओबीडियंट रहेगा, फोकस्ड रहेगा। साथ साथ जो आप new new training and techniques अगर लाओगे तो इसका जो ये ट्रेनिंग सेशन है उसके लिए फ़न सेशन बन जाएगा और काफ़ी इजीली वो ट्रेन होगा। इसलिए याद रहे, ट्रेनिंग के वक्त आपको उसको पहले तो मारना तो बिल्कुल नहीं है, किसी डॉग ब्रीड को मारना नहीं है। अगर आप उसे ट्रीट देते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा और ईजीली ट्रेन भी हो जाएगा आपका dog breed. Number six, easy to socialization. जब सोशलाइजेशन की बात आती है तो काफ़ी सारे ओनर्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम सोशलाइज कैसे करें अपने डॉग ब्रीड को। लेकिन Beagle के मामले में आपको ये सब ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये डॉग ब्रीड पहले ही ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होते, डिफेंसिव नहीं होते, इनका नेचर काफ़ी सॉफ्ट होता है और प्लेफुल होता है। इसी के चलते इनको अटेंशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। स्पेशली अगर किड्स अराउंड हो आपके तो वो अटेंशन ग्रैब करने की ज़रूर से कोशिश करेंगे और उनके साथ खेलने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर आप टोटली इनको अकेला छोड़ दो, ज़्यादातर टाइम अकेले रह रहे हो, घुमाने नहीं ले जा रहे हो, तो मे बी ये डॉग ब्रीड डिप्रेशन में भी जा सकते हैं और थोड़ा सा एग्रेसिव बिहेवियर चेंजेस हो सकते हैं। इसलिए इनको कम से कम एक बार दिन में वॉकिंग पे ले जाए, जितना टाइम मिले आपको ज़रूर से इनके साथ खेलिए। और आप अपने Beagle को टॉयज़ भी दे सकते हो, ये लोग उनके साथ भी खेल के काफ़ी ज़्यादा खुश रहते हैं। Number six, use as a service dog and inspector dog. Beagle के पास सेंट हाउंड्स होते हैं और ये इनके नोज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा जाने जाते हैं, क्योंकि ये जो सेंट ट्रायल्स है उनको फॉलो कर सकते हैं। उनकी नोज़ हमेशा ग्राउंड पे होगी, स्निफिंग करेगी हर एक चीज़ को, साथ साथ ये आपके यार्ड से लेके बेड पे, सोफे पे हर चीज़ को इंस्पेक्टेड कर सकते हैं। एज वेल एज ये डॉग ब्रीड एक एवरी सिंगल इंग्रेडिएंट को भी सेंस कर सकते हैं, अगर किसी चीज़ में ऐड हो, जैसे कि पाई में अगर ऐड हो तो उसे भी स्मेल कर सकते हैं।
आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं, हम ह्यूमंस के पास 5 मिलियन सेंट रिसेप्टर्स होते हैं। उसी जगह अगर Beagle की बात करूँ तो उसके पास रफली 220 मिलियन सेंट रिसेप्टर्स होते हैं और ये एक सरप्राइजिंग फैक्टर हो जाता है। Beagle को अपॉइंट किया जाता है सेंट डिटेक्शन में यूएस एयरपोर्ट्स के लिए, क्योंकि ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं, तो ये पैसेंजर को अनकंफर्टेबल या फिर नर्वस फील करे बगैर कोई भी इलीगल आइटम कोई ले जा रहा हो, वेपन्स या फिर कुछ भी हो, तो उसे डिटेक्ट कर लेते हैं और इसके चलते पैसेंजर को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती। Number seven, beagles are great hunters. Beagles को हंटिंग के लिए पहले यूज़ किया जाता था, जैसे कि रैबिट हुआ या फिर कोई और स्मॉल एनिमल्स के लिए। ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। साथ साथ जैसे मैंने अभी बताया कि इनके पास जो सेंट रिसेप्टर्स होते हैं उनके चलते काफ़ी ईजीली उनको फाइंड कर सकते हैं। साथ साथ जो एनर्जी की नीड होती है वो भी इनमें होती है, इसी के चलते ये, ये एक परफेक्ट हंटिंग डॉग ब्रीड बनते हैं। Number eight, exercise. एक्सरसाइज के मामले में भी इन डॉग ब्रीड को हैवी एक्सरसाइज या एक्सट्रीम एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप इनको डेली थर्टी मिनट्स या फिफ्टीन मिनट्स भी वॉकिंग पे ले जाओ, इनके साथ खेलो, तो इनके लिए काफ़ी ज़्यादा इनफ रहेगा और अच्छा रहेगा। क्योंकि ये डॉग ब्रीड एनर्जेटिक होती है, इसलिए इनको एनर्जी निकालने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसलिए अगर आप वॉकिंग पे ले जाओ या फिर इनके साथ कोई चीज़ खेलो, जैसे कि डिस्क होती है या फिर कोई और चीज़ जो डॉग के साथ खेल सकते हैं वो खेलो, तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा आपके Beagle के लिए। उसमें हेल्थ इश्यूज़ भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। Number nine, best cuddle partners. Beagle एक अफेक्शनेट एंड लवेबल पर्सनैलिटी के साथ है और इसी के चलते एक परफेक्ट कडल पार्टनर बनाता है उन्हें। ये बीगल्स को भी कडल्स करना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। वो आपके लैप पे सीट हो जाएंगे या फिर बेस्ट टाइम आपके पास जब भी आपको देखेंगे वो फ्री बैठे हो तो आपके पास आ जाएंगे, आपको बोलेंगे कडल करिए या फिर उनकी मसाज कीजिए। वो एक भी सिंगल चांस मिस नहीं करेंगे आपके साथ खेलने का या फिर आपके साथ टाइम स्पेंड करने का। और Beagle में अगर आप उन्हें अटेंशन नहीं दे सकते तो उनमें सेपरेशन एंग्जाइटी भी देखने को मिल सकती है। इसलिए उनकी कांस्टेंट लव चाहिए होता है उनको, साथ साथ उनका जो ओनर है उनके साथ टाइम स्पेंड करे और काफ़ी इंडिपेंडेंट डॉग ब्रीड होते हैं ये। Number ten, they love you, respect you and don't waste food. Beagles काफ़ी ज़्यादा लॉयल होते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं आपकी, आप अगर प्रॉपरली ट्रेन करो तो हर बात मानते हैं। साथ साथ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लॉयल रहते हैं, बेस्ट कंपनी डॉग ब्रीड बनते हैं। फूड की बात करूँ तो ये डॉग ब्रीड फूड वेस्ट जल्दी नहीं करते, अगर इनकी फेवरेट थिंग्स हो तो कभी नहीं। ज़्यादातर मामलों में ये डॉग ब्रीड जो भी इन्हें खाना दिया जाता है वो खा लेते हैं, एक्सेप्ट अगर ये डॉग ब्रीड इल हो या फिर कुछ प्रॉब्लम हो रही हो इन्हें तो। तो दोस्तों ये थे ten reason to get a beagle puppy और अ Beagle dog. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर से ऑन कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.